नौवीं कक्षा के सभी छात्रों का मैं Shikalgar sir, secondary school and junior college Bhilawadi, तहसील पलूस, जिला सांगली से आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ। हमने दूसरी इकाई का दूसरा पाठ जो चित्रा मदगुल जी ने लिखा हुआ है, जंगल, जो पूरक पठन, इस पाठ का पहला भाग हमने देखा, जहाँ पर पीयूष अपनी दादी से पूछ रहा था कि सोनू क्यों मर गया, उसे क्या दुख था क्या? दादी ने कहा था कि उसे अपने माँ बाप से अलग कर दिया था। और आखिर में पीयूष ने पूछा था कि किसने अलग कर दिया दादी? यहाँ तक हमने पहला भाग देखा, अब आगे देखेंगे। छात्रों चलिए किताब लीजिए, कॉपी लीजिए, जो नए शब्द है, कठिन शब्द है, उसे लिख कर लीजिए। पीयूष ने अपने दादी से पूछा था कि दादी, सोनू को माँ बाप से अलग किसने किया था? उस पर दादी जवाब देती है, उस दुकानदार ने जिससे हम उसे खरीद कर लाए थे। पीयूष, हमने सोनू और मोनू को जिस दुकान में से खरीद कर लाए थे, उस दुकानदार ने उसे अपने माँ बाप से अलग कर दिया था। दुकानदार पशु पक्षियों को बेचता है ना? तुम ही बताओ, माँ बाप से दूर होकर बच्चे दुखी होते हैं कि नहीं? इस तरह दादी पीयूष की समझा रही थी कि जिस तरह बच्चे माँ बाप से अलग रहकर दुखी होती है, उसी तरह ये सोनू मोनू भी दुखी हो गए थे। उसमें से सोनू उसी दुख की वजह से मर गया है। होते हैं दादी। पीयूष ने कहा कि हाँ सच है कि माँ बाप से दूर होने पर बच्चे दुखी होते हैं। मम्मी चार दिन के लिए मुझे छोड़कर नानू के पास मुंबई गई थी तो मुझे भी बहुत दुख हुआ था। और यहाँ पर पीयूष अपना अनुभव बताता है कि देखो, चार दिन मम्मी मुझे छोड़कर अपने नानू के पास गई थी तो मुझे भी दुख हुआ था। दादी दादी दुख से मर जाते हैं?
कभी कभी पीयूष, सोनू भी मर सकता है, मर सकता है। और इस तरह पीयूष अपने दादी से पूछता है कि दुख से मर सकते हैं क्या? दादी कहते कि हाँ कभी कभी। तो क्या सोनू मर सकता है? मर सकता है, इस तरह दादी ने बता दिया। कैसे हट पकड़ लिया था पीयूष ने घर में, वह भी खरगोश पालेगा, तोते का पिंजरा लाएगा। तविशा और शैलेश के संग महरौली शैलेश के मित्र के बच्चे के जन्मदिन पर गया था पीयूष। उन लोगों ने मंझोले नीम के पेड़ की डाल पर तोते का पिंजरा लटका रखा था। जालीदार बड़े से बाकड़े में उन्होंने खरगोश पाल रखे थे। पीयूष को खरगोश और तोता चाहिए। तविशा और शैलेश ने बहुत समझाया, फ्लैट में पशु पक्षी पालना कठिन है, कहाँ रखेंगे उन्हें? देखो छात्रों, यहाँ पर हट शब्द आया है। हट यानी जिद, मंझोले का मतलब है मध्यम। तो यहाँ पर पीयूष ने हट किया था कि वो अपने माता पिता के साथ महरौली शैलेश जो उनके मित्र है उनके बच्चे के जन्मदिन के पार्टी पर चले गया था। तो वहाँ पर एक नीम के पेड़ पर तोते का पिंजरा लटका हुआ था। जालीदार बाकड़े में खरगोश पाल रखे थे और यह देखकर पीयूष ने भी हट किया था कि हम भी पालेंगे। उसे समझाने की कोशिश की कि देखो पीयूष, फ्लैट में यह पशु पक्षी हम पालना बहुत कठिन संभव है, उन्हें रखेंगे कहाँ? बालकनी में पीयूष ने जगह ढूंढ ली। बच्चों के दिल में एक बार उन्होंने ठान ली तो उनके पास सभी सवालों के जवाब रहते हैं। उसने कहा कि देखो हमारे बालकनी में उन्हें रखेंगे। पीयूष ने जगह ढूंढ ली थी। तविश ने उसकी बात काट उसे बहलाना चाहा। बहलाना यानी प्रसन्न करना। पूरे दिन खरगोश बाकड़े में नहीं बंद रह सकते, उन्हें कुछ समय के लिए खुला छोड़ना होगा। तविशा उसकी माँ ने कहा कि देखो पूरे दिन भर खरगोश को बाकड़े में ही बंद रखकर नहीं रखा जाता, उन्हें कुछ समय के लिए खुले में छोड़ना पड़ता है। छोटे से घर में वे भागा दौड़ी करेंगे, सूसू शीशी करेंगे, उनकी टट्टी पेशाब कौन साफ करेगा?
और उसे इस जो खरगोश पालने की इच्छा थी उससे विमुख होने के लिए तविषा कहते कि देखो, वो छोटे से घर में इधर उधर भागा दौड़ी करेंगे, सुसु छिची करेंगे, उनकी टट्टी पेशाब कौन साफ करेगा इस फ्लैट में। पीयूष के सामने सवाल उपस्थित हुआ। उसके पास जवाब था। उसने जवाब में कहा कि दादी करेगी। दादी पढ़ाने कॉलेज जाएगी तो उनके पीछे कौन करेगा? मान लो दादी पढ़ाने के लिए कॉलेज चली गई तो उनके पीछे कौन करेगा? स्कूल से घर आकर मैं कर लूँगा। और उस अबोध मन ने पीयूष ने कहा कि देखो दादी अगर चली गई स्कूल में तो उसके पीछे मैं स्कूल से आकर मैं करूँगा। सारे हंस पड़ा। सब लोग तब और चकित रह गए जब पीयूष ने दादी को पटाने की कोशिश की और आखिर पीयूष ने दादी को पटाने की कोशिश की। क्या कहा देखो, दादी उसके जन्मदिन पर कोई ना कोई उपहार देती ही है, क्यों न इस बार वे उसे खरगोश और तोता ला कर दे दे। हमेशा जब पीयूष का जन्मदिन होता है, वर्षगांठ होती है, तो दादी कुछ ना कुछ तो पीयूष को तोहफे में देती है। लेकिन इस बार पीयूष ने दादी को कहा कि देखो, मेरे जन्मदिन के अवसर पर मुझे खरगोश और तोता चाहिए। निरुत्तर दादी उसे लेकर लजपत नगर चिड़ियों की दुकान पर गई। दादी कुछ न बोल सकी और जो पास में लजपत नगर है वहाँ पर उस चिड़िया की दुकान में चली गई। पीयूष ने खरगोश का जोड़ा पसंद किया, तत्काल उनका नामकरण भी कर दिया सोनू मोनू। पीयूष ने उस चिड़ियाघर से खरगोश को के बच्चे जो दो थे उनको पसंद किया और उसका नामकरण भी कर दिया सोनू मोनू। सोनू मोनू के साथ उनका घर भी खरीद लिया और इस सोनू मोनू को रखने के लिए उसका जो घर था वह भी खरीद लिया, जालीदार बड़ा सा माकड़ा। उस शांत सोसाइटी के उसके सारे हमजोली बड़ी देर तक बालकनी में डटे खरगोश को देखते सराहते रहे और पीयूष के भाग्य से ईर्ष्या करते रहे। यहाँ पर एक शब्द आया है हमजोली, पीयूष के सगे साथी। दूसरे रोज भी मोनू सामान्य नहीं हो पाया और इस तरह सोनू मोनू को घर में लाकर रखा गया।
अब सोनू उसमें से चला गया। दूसरे दिन मोनू अभी भी सामान्य नहीं हो पा रहा था। पीयूष को भी दादी ने प्ले स्कूल भेजना मुनासिब न समझा और दूसरे दिन दादी ने पीयूष को भी प्ले स्कूल में नहीं भेजा। पीयू उसका घर का नाम था। पीयूष घर में रहेगा तो दोनों एक दूसरे को देख ढाढ़स महसूस करेंगे। और इस तरह जो पीयूष घर का नाम है, उस घर में पीयूष और मोनू एक दूसरे को देखते हुए ढाढ़स बंद जाएँगे और अपने एक दूसरे को तसल्ली देते रहेंगे। उन्होंने स्वयं भी कॉलेज जाना स्थगित कर दिया और दादी भी दूसरे दिन कॉलेज नहीं गई। सुबह मोनू ने दूध के कटोरे को छुआ तक नहीं और सुबह मोनू को दूध का कटोरा रखा, लेकिन उसने छुआ तक नहीं उसे। बगल में रखे सोनू के खाली दूध के कटोरे को रह रहकर सूंघता रहा। उन्हें मोनू की चिंता होने लगी। मोनू ने उसके कटोरे में रखा हुआ दूध नहीं पिया। वह सिर्फ पास में सोनू की कटोरी के ओर देखता और उस कटोरी को सूंघता रहा। यह देखकर उस मोनू की चिंता सभी को होने लगी। तविशा अपराध बोध से भरी हुई थी। मानवी दी से उसने अपना संशय बांटा। रह रहकर तविशा लग रहा था कि मेरी ही वजह से हुआ होगा और इसलिए उसके दिल में जो शंका थी, संशय था, उसने अपने सास मांडवी दी को बताया। चावल की टंकी में घुन हो रहे थे। घुन जिसे कीड़े मकोड़े हम कहते हैं। उस सुबह उसने मारने के लिए डाबर के पारे की गोली की शीशी खोली थी चावलों में डालने के लिए। और ये कीड़े मकोड़ों को मारने के लिए जो डाबर पारे की गोलियाँ थी, वो शीशे को उसने खोली थी। शीशे का ढक्कन मरोड़ कर उस जैसे ही उसने ढक्कन खोला, खोलना चाहा, कुछ गोलियाँ छिटक कर दूर जा गिरी। और जैसे ही उस सीटी का शीशी का खोला गया, उसमें से कुछ गोलियाँ छिटक कर बाहर गिर पड़ी। गोलियाँ बटोर उसने टंकी में डाल दी थी, फिर भी उसे शक है कि एक आध गोली ओने कोने में छूट गई होगी। तविशा ने पूरी गोलियाँ इकट्ठा कर चावल के टंकी में डाल रखी थी, फिर भी उसे दिल में शंका थी कि एक आध दूसरी गोली कहीं ओने कोने में छूट कर चली गई होगी। और दादी मोनू मेरे साथ खेलता क्यों नहीं?
यहाँ पर पीयूष आता है और दादी को कहता है कि देखो दादी, मोनू मेरे साथ खेलता नहीं है। बेटा, सोनू जो उससे बिछड़ गया है, उसका भाई सोनू उससे बिछड़ गया है, इसलिए वो तुम्हारे साथ नहीं खेल सकता। वह दुखी है, दोनों को एक दूसरे के साथ रहने की आदत पड़ गई थी ना। देखो, <clears throat> दोनों को एक साथ रहने की आदत पड़ गई थी, अब मोनू भी दुखी है। मुझे भी तो सोनू के जाने का दुख है। पीयूष कहता है कि देखो, सोनू चला गया, इसका दुख मुझे भी है। दादी, क्या हम दोनों भी मर जाएँगे? छोटे से नन्हे बच्चे ने सिर्फ इतना ही अपने दिल में रखा था कि दुख होने पर मर जाते हैं। अब यहाँ पर मोनू को भी दुख है और सोनू को भी, सॉरी, पीयूष को भी दुख है। और वो कहते हैं कि हम, हमें दोनों को भी दुख है तो हम दोनों ही मर जाएँगे। मांडवी दी ने तड़प कर पीयू के मुँह पर हाथ रख दिया, डांटा, ऐसे बुरे बोल क्यों बोल रहा है, ऐसी बुरी बातें क्यों बोलता है? पीयू ने प्रतिवाद किया, आपने ही तो कहा था दादी, सोनू दुख से मर गया। इस पर वो पीयूष कहता है कि देखो दादी, आपने कहा था ना कि सोनू दुख होने पर मर गया। कहा था? उसे आपने माँ बाप से बिछड़ने का दुख था। अरे पीयूष, सोनू को उसके माँ बाप से बिछड़ने का दुख था। जंगल उसका घर है ना, खरगोश का घर कहाँ होता है? जंगल। जंगल उसके माँ बाप है, तुम तो अपने माँ बाप के पास हो। उसे माँ बाप से दूर होने से दुख था। जंगल उनका घर है, वहाँ पर उनके माँ बाप है। अब पीयूष, तू तो अपने माँ बाप के पास ही है ना। दादी, हम मोनू को उसके माँ बाप से अलग रखेंगे तो वह भी मर जाएगा दुख से। पीयूष कहता है कि क्या मोनू को भी हम उसके माँ बाप से अलग रखने में वो भी मर जाएगा? मांडवी दी निरुत्तर हो आई। मांडवी दी कुछ नहीं बोल पाई। दादी, हम मोनू को जंगल में ले जाकर छोड़ दे तो वह अपने मम्मी पापा के पास पहुँच जाएगा, फिर तो वह मरेगा नहीं ना?
पीयूष ने कहा कि देखो दादी, अगर हम मोनू को जंगल में जाकर छोड़ देंगे और वो अपने मम्मी पापा के पास पहुंच जाएगा तो वह मरेगा नहीं ना? नहीं मरेगा, पर तू मोनू के बिना रह लेगा ना? हाँ, मोनू तो नहीं मरेगा, लेकिन मोनू अगर अपने घर में नहीं रहा तो उसके बगैर तू रह पाएगा क्या? मानवीदी का कंठ भर आया। मानवीदी को दुख हो रहा था, उसका कंठ भर आया। रह लूंगा। पीयूष ने कहा कि हाँ दादी, मैं रह लूंगा। ठीक है, शैलेश से कहूंगी कि वह रात को गाड़ी निकाले और हमें जंगल ले चले। रात में ही खरगोश दिखाई पड़ते हैं। मानवीदी ने कहा कि ठीक है, तेरे पप्पा शैलेश को कहूंगी कि रात में गाड़ी निकाल कर हम जंगल जाएंगे, क्योंकि रात में ही खरगोश दिखाई पड़ते, शायद मोनू के माँ बाप भी हमें दिखाई पड़ जाएंगे। दादी, मैंने आपसे कहा था ना मुझे तोता भी चाहिए। कहा था, अब मुझे तोता नहीं चाहिए दादी। और इस पर वह कहता है कि दादी, मैंने तुम्हें कहा था कि तोता भी चाहिए, लेकिन आप मुझे नहीं चाहिए। मानवी दी ने पीयूष को सीने से भींच लिया और दनादन उसका मुंह चूमने लगी। इतनी समझदार बातें पीयूष कर रहा था। उसने अपने पीयूष को अपने सीने से लगा दिया, लाड़ प्यार किया और उसका मुंह चूमने लगी। इस तरह का यह पाठ है जंगल। छात्रों, इसके नीचे दिए हुए स्वाध्याय को साथ में पत्र लेखन है, कहानी लेखन है, उसे छुड़ाइए, पाठ का अध्ययन कीजिए। अपना और अपना अपने परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद।